नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। आज के वीडियो में हम आपको माता लक्ष्मी के धनवान माला माल बनने के चार उपाय बता रहे हैं, जो शुक्रवार के दिन ही प्रयोग किए जाते हैं। आज हम आपको ऐसे उपाय बता रहे हैं जिससे माता सदैव प्रसन्न रहती है और घर में सुख समृद्धि, धन संपत्ति हमेशा हमेशा बनी रहती है। शुक्रवार के दिन जो भक्त देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करके उपाय करते हैं, उनके लिए संसार में कुछ भी असंभव नहीं होता है। गृह लक्ष्मी देवी गृहिणियों में लज्जा, क्षमा, शील, स्नेह और ममता के रूप में विराजमान रहती है। माता लक्ष्मी ही घर में धन की बारिश करके सुख समृद्धि का संचार करती है। लेकिन देवी लक्ष्मी बड़ी चंचल है, कई घरों में आती है लेकिन कई घरों में आके चली जाती है, कई घरों में तो आती ही नहीं है, जो एक जगह पर नहीं टिकती है। आज हम आपको ऐसे उपाय बता रहे हैं जिसे देवी लक्ष्मी हमेशा हमेशा के लिए आपके घर में स्थिर होकर विराजमान रहेगी और घर में निरंतर धन रुपये पैसों की बारिश करती रहेगी। जिस घर में माता विराजमान रहती है वहां पर किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहती है। धन दौलत संपत्ति वैभवशाली जीवन माता लक्ष्मी की कृपा से हमेशा हमेशा मिलता रहता है। माता लक्ष्मी की कृपा से व्यक्ति कर्ज लेने वाले से कर्ज देने वाला बनता है। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से निवेदन करते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को चालू करें, जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहें। सबसे पहला उपाय है, शुक्रवार के दिन एक लाल रंग का कपड़ा लें और उस पर सवा किलो अखंडित चावल रख दें। अब इसकी पोटली बनाकर इसे अपने हाथ में लेकर ओम श्री श्रीये नमः, ओम श्रीं श्रीये नमः का पांच माला जाप करें। इस मंत्र की पांच माला जाप करें और इस पोटली को तिजोरी में रखते या धन रखने की, पैसे रखने की जगह पर अलमारी में रख दें। इस प्रयोग से निरंतर धन की प्राप्ति होती रहेगी।
दूसरा उपाय, यदि आप बढ़ते कर्ज से परेशान हो, कर्ज की किस्तों ने जीना हराम कर रखा हो, तो ये उपाय आपका सारा कर्ज उतार कर आपको धन सुख समृद्धि प्रदान करेगा। इसके लिए आप शुक्रवार के दिन एक चम्मच भर बरगद पेड़ के जड़ों की मिट्टी और एक ही चम्मच पीपल के पेड़ के जड़ों की मिट्टी खोदकर घर ले आए। फिर दोनों मिट्टी को अच्छी तरह से मिला लें और इस मिट्टी में एक मुट्ठी साबुत चावल मिला दें। फिर एक कांच के गिलास में, प्लेन कांच के गिलास में इस मिट्टी मिश्रण को, चावल को डाल दें और ऊपर से गिलास में पानी भर दें। फिर इस गिलास को मंदिर के अंदर रखकर वहीं पर खड़े होकर ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी भ्यो नमः, ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी भ्यो नमः। इस मंत्र का 108 बार जाप करें और जाप पूर्ण होने के बाद माता से जो भी मांगना है आप मांग लें, जो भी मांगना है, जो भी आपकी कामना हो वो कामना माता से कहें। फिर इस गिलास को मंदिर में रखकर सात दिन तक पूजा करते रहे। फिर जब शुक्रवार आए तो शुक्रवार के दिन सुबह सुबह इस गिलास के पानी को बरगद के पेड़ की जड़ों में अर्पण कर दें और इसी तरीके से फिर ये प्रयोग करें। इस गिलास को आप अपने व्यापार स्थल में भी रख सकते हो। इसे व्यापार में वृद्धि होती है, बिक्री में वृद्धि होती है। ये प्रयोग आपको तीन शुक्रवार तक करना है। इसे आपको धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता। आपका कर्ज एक उपाय के बाद ही उतरना शुरू हो जाएगा। आपकी जो भी इच्छा होगी वो तुरंत पूर्ण हो जाएगी। माता लक्ष्मी आपके घर में कुंडली मारकर बैठ जाएगी, गरीबी आपके घर का रास्ता भूल जाएगी।
तीसरा उपाय है, शुक्रवार के दिन एक लाल वस्त्र पर लाल बिंदी का पत्ता, लाल सिंदूर, लाल चूड़ियां, लाल चुनरी रखकर माता लक्ष्मी के मंदिर में अर्पण करने से व्यक्ति की धन से जुड़ी सारी परेशानियां दूर हो जाएगी और आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। यह प्रयोग चार शुक्रवार तक करते रहें। चौथा है, शुक्रवार के दिन सूर्योदय के बाद ही यह उपाय करना है। गेहूं के आटे में थोड़ी चीनी मिलाकर छह रोटी बना लें। फिर इन छह रोटियों को गृह स्वामी के सिर के ऊपर से छह बार ही उसार कर उनमें से तीन रोटी को किसी सांड या बैल को खिलानी है और तीन रोटी गाय को खिलानी है। छह शुक्रवार तक इस प्रयोग को करने से माता लक्ष्मी सदैव घर में विराजमान रहती है। व्यापार नौकरी में सफलता प्राप्त होती है, घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता की।